हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। देखिए finally we are at the end of this chapter. क्या करने वाले हैं हम आज? एक्सरसाइज 4.3 का क्वेश्चन नंबर 4 का लास्ट पार्ट यानी टेंथ पार्ट करने वाले हैं। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा क्वेश्चन मैंने ट्विस्ट ला दिया। क्या किया, ये इक्वल टू ये इक्वल टू ये, यानी तीन चीज़ें इक्वल प्रूव करनी है आपकी। तो देखिए हम क्या अप्रोच फॉलो करेंगे, हम पहले इससे शुरू करेंगे, इसको इस तक पहुँचा देंगे, फिर इसको शुरू करेंगे, फिर यहाँ तक पहुँचा देंगे। तो हम बोल देंगे ये भी इसके इक्वल है, ये भी इसके इक्वल है, तो ये तीनों आपस में इक्वल हुए, होगा ना। If A is equal to C, B is also equal to C, तो A is equal to B is equal to C, तीनों बराबर होते हैं ना, समझ रहे हो। तो चलो सबसे पहले इससे शुरू किया जाए। One plus tan square A by one plus cot square A. देखो यहाँ आप चाहो तो साइन कॉस में तोड़ दो, लेकिन अगर आपको समझ में आ रहा हो तो देखिए ये डायरेक्टली फॉर्मूला में टूट रहा है ये, तो साइन कॉस में हम क्यों ही तोड़े टेन और कॉट को। देखो one plus tan square A हमारा, देखो जहाँ मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ सेक स्क्वायर ए होता है, और one plus cot square A cosec square A होता है। लिख लो, ये हो गया सेक स्क्वायर ए, नीचे हो गया कोसेक स्क्वायर ए। क्यों ज़्यादा दिमाग लगाना, रीज़न लिख देंगे कि since one plus tan square A is equal to sec square A and 1 plus cot square A equals to cosec square A। यही चीज़ें थी, कर दिया हमने। इसको एक स्टेप और कर लो ताकि आसान हो जाए आपके लिए। Sec square A divided by cosec square A लिख सकते हो इस तरह से। क्यों हम लिख रहे हैं, क्योंकि सेक स्क्वायर ए को आप लिखोगे, क्या लिखोगे, one by cos square A. चलो देखो सेक स्क्वायर ए को आप लिख सकते हो one by cos square A divided by cosec square A को लिख सकते हो one by sine square A, है ना भैया। देखो सेक स्क्वायर ए है तो सेक ए होता है वन बाय कॉस, तो one by cos square, cosec A होता है वन बाय साइन, तो वन बाय साइन स्क्वायर। वही लिखेंगे हम कि since sec A equals to one by cos A and cosec A equals to one by sine A, ये दोनों हमने यूज़ करा है फॉर्मूला, लिख लिया हमने। चलो इसको ऐसे करते हैं, one by cos square A रहने दो, डिवाइड को इंटू में लिखोगे तो ये ऊपर चला गया, ये नीचे चला आया, वन वन कट गया, ये बच गया sine square A by cos square A.
तो देखो इसको ऐसे लिख लो, sine A by cos A का होल स्क्वायर और sine A by cos A कितना होता है, टेन ए, आप जानते हो, उसका होल स्क्वायर इक्वल्स टू क्या बन गया ये, टेन स्क्वायर ए, ठीक है। यहाँ ब्रैकेट में लिख दोगे आप, क्या लिख दोगे कि since sine A by cos A क्या होता है, टेन ए होता है, ठीक है। ये फॉर्मूला यूज़ किया हमने। तो देखो पहले पार्ट में हम क्या बताए थे कि इससे शुरू करेंगे, इस तक पहुंच जाएंगे। देखो हम टेन स्क्वायर ए तक पहुंच गए ना, टेन स्क्वायर ए तक पहुंच गए। चलिए अब दूसरा क्वेश्चन, दूसरे पार्ट को उतार लिया जाए। क्या है दूसरा part, one minus tan A by one minus cot A, one minus tan A by one minus cot A का होल स्क्वायर है। चलो ठीक है, इसको फिर से वैसे लिख लो, वन का वन माइनस टेन ए को वन माइनस टेन ए छोड़ो, A divided by one minus cot A, ये भी ब्रैकेट, अब पूरे का ये होल स्क्वायर था ना, तो होल स्क्वायर चलने दो। देखो तो वन को वन, टेन को लिख सकते हो sine by cos, sine A by cos A, ठीक है, ब्रैकेट बंद, डिवाइडेड बाय कॉस, कॉट को लिख सकते हो one minus cos A by sine A, ये भी ब्रैकेट बंद, होल स्क्वायर तो चल ही रहा है हमारा। यहाँ रीज़न लिख देंगे कि टेन ए हमारा होता है sine A by cos A और कॉट ए हमारा होता है cos A by sine A. बुझा रहा है दोस्तों? <laughs> देखिए इन दोनों का एलसीएम कितना हो जाएगा, कॉस ए, ये हो जाएगा हमारा cos A minus sine A, ठीक है, ब्रैकेट चलने दीजिए, डिवाइड का साइन चल रहा है, ये देखिए ये डिवाइड है, यहाँ क्या हो जाएगा वन को वन, वन नहीं, यहाँ पर भी देखिए एलसीएम हो जाएगा sine A, sine A minus cos A, इसका होल स्क्वायर चल ही रहा है, ये चलने दीजिए। देखिए तो अब एक काम करते हैं, cos A minus sine A by cos A into करेंगे तो साइन ए ऊपर जाएगा, नीचे sine A minus cos A, ये होल स्क्वायर चल रहा है, ठीक है। अगला पेज पे चलते हैं। देखिए तो Cos A minus sine A by cos A है, इंटू ऊपर में साइन ए है, ठीक है। देखो डिनोमिनेटर हम कुछ चेंज करने वाले हैं, क्या करने वाले हैं देखो, नीचे क्या है sine A minus cos A है। अगर हम माइनस बाहर निकाले, देखो मैंने आपको हमेशा बताया है कि अगर दो टर्म हो और इन दोनों टर्म से एक पॉजिटिव हो और एक नेगेटिव हो, उसमें से अगर आप माइनस बाहर निकालते हो तो जो नेगेटिव रहता है वो पॉजिटिव बन जाता है और जो पॉजिटिव रहता है वो नेगेटिव बन जाता है। तो उसी तरह अगर आप साइन माइनस कॉस से माइनस को बाहर निकालोगे तो क्या बन जाएगा, ये माइनस कॉस था तो वो प्लस कॉस बन जाएगा और साइन पॉजिटिव था तो यहाँ नेगेटिव बन जाएगा, समझ रहे हो। तो देखो यहाँ से हम क्या करेंगे, इस वाले लाइन से माइनस बाहर निकालेंगे, तो जैसे ही माइनस बाहर निकालेंगे तो ये cos A minus sine A बन जाएगा, ठीक है। और यहाँ देखो हमारा होल स्क्वायर तो चल ही रहा है। इससे क्या फ़ायदा हुआ हमें, क्यों किया हमने ये स्टेप, देखो तो ध्यान से, ऊपर भी कॉस माइनस साइन था, नीचे भी कॉस, देखो यहाँ पे है ना कॉस माइनस साइन, यहाँ भी देखो कॉस माइनस साइन, तो ये क्या होगा आपस में कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। हमारे पास क्या बच गया, minus sine A by cos A. देखो माइनस नीचे है, आप नीचे ऊपर कहीं भी लगाओ, ऑटो अल्टीमेटली पूरा टर्म तो माइनस ही होगा ना। देखो साइन बाय कॉस क्या होता है, टेन, माइनस के साथ टेन ए का होल स्क्वायर, रीजन लिख दोगे कि sine A by cos A हमारा होता है टेन ए, ठीक है। तो आप बताओ माइनस का स्क्वायर करते हो तो प्लस हो जाता है और टेन का स्क्वायर क्या होगा, टेन स्क्वायर ए, समझते हो ना, माइनस का स्क्वायर यानी माइनस इंटू माइनस यानी ये हो गया प्लस, ठीक है। तो देखो यही तो प्रूव करना था ना कि दूसरा वाला टर्म भी हम लेकर के चले और अंत में टेन स्क्वायर ए तक पहुंच गए। तो देखो ये भी टेन स्क्वायर है, ये भी टेन स्क्वायर है, तो लास्ट में हम लिख देंगे therefore one plus tan square A by one plus cot square, one plus tan square A by one plus cot square A equals to one minus tan A one minus tan A by one minus cot A का होल स्क्वायर, कॉट ए इन इस पूरे का whole square is equal to tan square A. यही प्रूफ करना था, equals to tan square A. Prove हो गया ना। आई होप ये क्वेश्चन समझ में आया हो आपको। और इसके साथ ये पूरा चैप्टर हमारा ख़त्म होता है। मैंने पूरी कोशिश की है बच्चों कि आपको बेस्ट तरीके से समझाया जाए, फिर भी अगर कोई डाउट रह गया हो इस क्वेश्चन में या पूरे चैप्टर में, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मैं ज़रूर कोशिश करूँगा जल्द से जल्द उस डाउट को रिजॉल्व करने की। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.